नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा करने जा रहे हैं इस वीडियो में और बात है यूरिया क्राइसिस की, urea shortage की। लास्ट पूरा month, in fact last to last week भी हमने कोल क्राइसिस को बहुत ज़्यादा देखा। हमने देखा कि हमारे जो पावर प्लांट्स हैं उसमें कोल की जो अवेलेबिलिटी थी कम थी, कोल सप्लाई चेन में बॉटलनेक था। लेकिन अब एक नया जो क्राइसिस है वो बढ़ता जा रहा है और ये और ज़्यादा सीवियर दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है urea shortage की, डैप shortage की। अभी जो फर्टिलाइजर shortage है इससे आप जैसे कि जानते हैं कि रबी सीजन जो है वो एकदम अपने ऑन फुट पे है, रबी सीजन स्टार्ट होने वाला है और ऐसे में अगर यूरिया की shortage रहेगी, न्यूट्रिएंट बेस्ड फर्टिलाइजर्स की shortage रहेगी तो farmers को काफ़ी क्राइसिस देखने को मिलेगी। इनफैक्ट ऐसा ही नहीं, अगर आप ग्राउंड रिपोर्ट देखेंगे तो पिछले दो वीक में हम बात करें मध्य प्रदेश की, हरियाणा की, हम बात करें पंजाब की या फिर हम बात करें कर्नाटका की, तो हर जगह पे ये क्राइसिस, मणिपुर तक में क्राइसिस जो है वो देखी जा रही है। अगर ऐसा ही रहा तो फिर आने वाले टाइम के लिए जो क्रॉप्स हैं वो शायद हो सकता है कि उस तरह से वो उनका आउटपुट वैसा ना हो, उस तरह से खेती ना हो पाए और आप एक नई फूड क्राइसिस को भी देखें। तो जानेंगे इस वीडियो में एग्जैक्टली कि कैसे इस तरह की क्राइसिस, क्यों ये क्राइसिस हो रही हैं, क्या इसके रीजंस हैं, क्या क्या इसमें हम प्रोविजंस देख सकते हैं और क्या ऐसी क्राइसिस से बचने के सॉल्यूशंस हैं, मतलब क्या किया जाए जिससे ये क्राइसिस जो है वो कम हो जाए, क्राइसिस जो है वो कंट्रोल हो जाए। studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे at the rate Kapil Kapil live, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। At the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर लास्ट डेट है। स्मार्ट कोर्सेज पे हैवी डिस्काउंट्स हैं, डिस्काउंट्स को अवेल कीजिए और इन कोर्सेज को बाय कीजिए। बात करते हैं एग्जैक्टली कहाँ कहाँ पे क्राइसिस है। शुरू करते हैं मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें, यहाँ पर तो farmers काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे। इन्होंने प्रोटेस्ट किया और नेशनल हाईवे को ब्लॉक करना शुरू कर दिया। अभी आपने देखा, अभी रिसेंटली सेंटर ने, सेंटर की अगर हम बात करें तो cabinet committee on economic affairs ने एक लगभग अट्ठाईस हज़ार करोड़ की सब्सिडी जो है रबी के लिए, फर्टिलाइजर सब्सिडी जो है वो एडिशनल अप्रूव करी थी। यहाँ पे बात यह था कि new nutrient based subsidy rate को अप्रूवल मिला था। जैसे कि आप जानते हैं कि जैसा न्यूट्रिशन वैल्यू होगा, जितना बेटर होगा, उतनी ज़्यादा सब्सिडी जो है वो मिलेगी। तो ये ऑल टुगेदर डिफरेंट एस्पेक्ट है, लेकिन यहाँ पे बात है फॉस्फेटिक और पोटेशियम यानी एनपीके बेस्ड जो आपके फर्टिलाइजर्स हैं उस पर सरकार आपको बेटर सब्सिडीज दे रही है, जिससे आप उन सब उन फर्टिलाइजर्स को यूज़ करके बेटर आउटपुट ला पाएँ। अब ये जो सबसे सब सब्सिडी है ये कंपनी इसको दिया जाता है कंपनसेशन के तौर पे, जो वो farmers को बेचती हैं फर्टिलाइजर्स बिलो मार्केट प्राइस पे। लेकिन प्रॉब्लम ये सब्सिडी की नहीं है, प्रॉब्लम है कि फर्टिलाइजर ही अवेलेबल नहीं है। जो फर्टिलाइजर बैग्स हैं वो काफ़ी महंगे हो गए, कई जगह डबल रेट हो गया है और फर्टिलाइजर मिल नहीं रहा, बहुत ज़्यादा मारा मारी है। इनफैक्ट कई जगह तो आप देखें क्रॉस बॉर्डर जो है फर्टिलाइजर्स जो किसान है वो खरीद के ले जा रहे हैं, तो ये भी कहा जा रहा है कि उसको भी रोका जाएगा। तो अब जैसे मध्य प्रदेश की यहाँ पे बात करें कि पूरी एक एक रात जो है क्यू में, मतलब लाइन में farmers ने वहाँ पे बिता दी और उनको फर्टिलाइज़र नहीं मिला। तो डैप की एक सीवियर shortage जो है वो बताई जा रही है। अगर हम बात करें भिंड मुरैना के एरियाज़ की, तो यहाँ पे farmers रेस्टलेस हो रहे हैं राबी क्रॉप की हार्वेस्टिंग का, जैसे मैं कहता हूँ ऑन फुट है इस समय, और ऐसे में नेशनल हाईवे को ब्लॉक कर रहे हैं, अपनी प्लाइट जो है वो बताना चाह रहे हैं सरकार को कि अगर इस तरह से फर्टिलाइजर्स नहीं मिलेंगी तो हमारी फसलें जो हैं समय पे हम नहीं बो पाएंगे, और क्योंकि फसल समय पे नहीं बो पाएंगे तो फिर ऑटोमेटिकली एक हमारा लाइवलीहुड जो है जो स्टेक पे है। अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो फर्टिलाइज़र नहीं प्रोवाइड कर पा रहा, काफ़ी लंबे समय से क्राइसिस चल रही है। एक तरफ रूलिंग गवर्नमेंट का कहना है कि ये अपोजिशन की एक चाल है, लेकिन अगर farmers से पूछे तो वो तो कह रहे हैं कि एग्जैक्टली स्केर्सिटी है। गवर्नमेंट कह रही है कोई स्केर्सिटी नहीं है, हमने काफ़ी मेट्रिक टन्स जो है फर्टिलाइज़र पहुंचा दिया है, सिर्फ र्यूमर्स हैं। लेकिन हम बात करें डाई अमोनियम फॉस्फेट की, इसकी आ, सबसे ज़्यादा shortage चल रही है। यूरिया के बाद ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला फर्टिलाइज़र है। इससे आप देखते हैं कि आपकी जो राबी में वीट होता है उसको सोइंग में यूज़ किया जाता है। राजस्थान का भी यही हाल है कि shortage है यूरिया की। राजस्थान ने सेंटर से डिमांड किया है कि आप एक्स्ट्रा यूरिया और फर्टिलाइज़र जो है उसको आप रिलीज़ कीजिए, राजस्थान तक पहुंचाइए। यहाँ पे गवर्नमेंट ने कहा है कि बिल्कुल हम पहुंचाएंगे, shortage है और हम कोशिश कर रहे हैं इसको पहुंचाने की, लेकिन अभी भी गवर्नमेंट इसको कैटेगरिकली कह नहीं रही है कि हाँ shortage बहुत बड़ी है। वो कह रहे हैं कि कुछ एक बॉटल नेक्स है, सप्लाई चेन के इश्यूज हैं, लोग होर्डिंग करके बैठ गए, इसलिए ये जो फर्टिलाइज़र है ये नहीं पहुंच पा रहा है। बहुत सारे पार्ट्स हैं राजस्थान के, वहाँ पे फर्टिलाइजर्स नहीं पहुंच पाने की वजह से farmers जो हैं वो वेट कर रहे हैं कि क्योंकि इस बार बारिश अच्छी हो गई थी, फसल अब लगाने का एकदम सही समय है, उनको जो एक नमी चाहिए थी वो उनको अभी अभी मिल रही है, तो वो सोच रहे हैं कि हम जल्दी से जल्दी ऑनसेट हो रहा है विंटर का, तो हम ये फर्टिलाइज़र यूज़ करके राबी को लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स जो हैं मिलें। सबसे बड़ी बात है कि ये एक लाइवलीहुड क्राइसिस तो पैदा करेगा ही करेगा, आने वाले टाइम के लिए फूड क्राइसिस भी पैदा कर सकता है अगर इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिला। इनफैक्ट यहाँ तो हम बात कर रहे थे नॉर्थ इंडिया की, अगर आप मणिपुर चले जाएंगे तो मणिपुर का भी यही प्रॉब्लम है कि सफिशिएंट फर्टिलाइजर जो है वहाँ के farmers को नहीं मिल पा रहा। वहाँ के farmers कह रहे हैं कि हमें एक्यूट shortage है, हम गवर्नमेंट स्टोर्स में जाते हैं हमें वहाँ पे कोई फर्टिलाइज़र नहीं मिलता, प्राइवेट शॉप्स में फर्टिलाइज़र नहीं है, जबकि गवर्नमेंट का कहना है कि सफिशिएंट फर्टिलाइज़र है। यहाँ पे एक पंद्रह मेंबर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी भी लास्ट अभी गई थी अगस्त में, जो कि कनिमोझी के चेयरपर्सनशिप में गई थी, तो वहाँ पे भी उन्होंने देखा था कि हाँ रिपोर्ट्स आई हुई हैं, urea shortage है, और उन्होंने कहा था कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट से, मिनिस्ट्री से बात करके इसको रिजॉल्व करेंगे, लेकिन अभी तक उसका रिजोल्यूशन नहीं पहुंचा है। पंजाब का तो हाल बिल्कुल ही ख़राब होता जा रहा है। पंजाब में आपने देखा कि एक लंबा वेट स्पेल चल गया जिसने पैडी फील्ड को काफ़ी ख़राब कर दिया। ठीक है, आप देख रहे हैं ना कि लंबा वेट स्पेल होने की वजह से अक्टूबर में रेन्स जो रिट्रीट हो रही है मानसून के रिट्रीवल की वजह से, हैवी रेन्स इस बार नॉर्थ इंडिया में देखी गई, उससे जो ऑलरेडी आपकी पैडी की क्रॉप थी वो उसकी वजह से एक जो प्रोलॉन्ग्ड वेट स्पेल होने की वजह से पेडी में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, या फिर आप कहें कि उतना आउटपुट जो है पेडी में नहीं आया। और ऐसे में अगर पंजाब के farmers को डैप shortage होने की वजह से राबी में भी अगर क्राइसिस झेलनी पड़ेगी तो ये वर्स्ट ईयर होगा कोविड की क्राइसिस के बाद। वैसे तो एग्रीकल्चर पिछले एक साल से ठीक प्रॉस्पर कर रहा था, लेकिन अब वापस से कह सकते हैं कि एक ब्रेक लग जाएगा उस प्रॉस्पेरिटी पे। डैप एग्जैक्टली जैसे कि आपने, मैंने आपको पहले भी बताया, एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है जो वीट क्रॉप में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो अब ये इस, इसकी वजह से एक न्यूट्रिशन जो है वो रिक्वायर्ड न्यूट्रिशन पहुंचता रहता है, और इसकी वजह से सबसे ज़्यादा डैप आने की वजह से पर हेक्टेयर जो आउटपुट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अभी जैसे पंजाब के farmers कह रहे हैं कि एक क्विंटल उनका डैप लगता है एक एरिया मतलब पर हेक्टेयर वीट सो करने के लिए, और अगर कम हमें डैप मिलेगा तो हम ऑब्वियस सी बात है कि कम हेक्टेयर ही यहाँ पे सो कर पाएंगे। अगर सोइंग कम होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो भी काफ़ी कम होगी। इनफैक्ट जो स्टेट ओन्ड एजेंसी है मार्कफेड, उसके पास भी इस समय डैप नहीं है, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमें गवर्नमेंट से नहीं मिल रहा। लास्ट टाइम इनफैक्ट 2020 में भी क्राइसिस आई थी, तब तो चाइना से इंपोर्ट कर लिया गया था। DAP usually union government import करके देती है, लेकिन इस बार यूनियन गवर्नमेंट असमर्थ हो रही है शायद इंपोर्ट करने में, लास्ट ईयर भी नहीं हो पाई थी। तो स्टेट गवर्नमेंट्स ने खुद से या फिर मार्क मार्कफेड ने खुद से उसको चाइना से और यूएस और यूके से प्रॉकर किया है, ठीक है। तो अभी भी यही बात की जा रही है कि गवर्नमेंट नहीं दे पा रही है तो गवर्नमेंट ये बात समय समय बता देती है, जिससे हम इंपोर्ट्स जो है अपने कर लेते। अब देखो इससे होगा क्या, इससे देखो अगर डैप फर्टिलाइज़र की shortage रहेगी तो आप देख रहे हैं कि हॉर्टिकल्चर को भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है सितंबर में, ठीक है। तो इस बार वेजिटेबल ग्रोअर्स ने, हॉर्टिकल्चर्स ने भी यही कहा था कि एक डैप shortage होने की वजह से, फर्टिलाइज़र shortage होने की वजह से हम वो रिक्विजिट अमाउंट ऑफ सोइंग नहीं कर पाए हैं। और इसकी वजह से सबसे बड़ी बात है ब्लैक मार्केटिंग जो है फर्टिलाइज़र की बढ़ रही है। कई जगह तो ये कहा जा रहा है कि दो से दो सौ से तीन सौ रुपये पर गनी बैग जो है या पर सैक जो है वो यहाँ पे बढ़ चुका है। तो एक बड़ी बात हो जाती है कि ऑलरेडी farmers के पास इनपुट को लेके इतने ज़्यादा एक्सपेंडिचर उनका हो जाता है और उसके बदले में उनको जो है एम एस पीज़ नहीं मिलती। और ऐसे में अगर वो इनपुट के प्राइसेस और बढ़ जाएं, उनको एक्सपेंडि उनको और ज़्यादा खर्चा करना पड़े अपने अपने क्रॉप पे और उतना पैसा उन्हें वापस नहीं मिले तो वो फर्दर डेट में चले जाते हैं। तो ये एक बड़ी क्राइसिस है कि सिर्फ एक लूमिंग क्राइसिस तो आपको दिख ही रही है जिसमें बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं कि आपका प्रोडक्टिविटी काफ़ी ख़राब होगी, फूड क्राइसिस आ सकती है, फार्मर के लाइवलीहुड पे इम्पैक्ट होगा और फार्मर को काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आएंगे अगर वो लोन लेके क्रॉप को सो कर रहा है और फर्दर अगर वो उतना पैसा नहीं निकाल पा रहा तो फिर वो एक डेट साइकिल में भी फंस जाएगा। और सबसे बड़ी बात क्या है कि अब farmers के साथ दिक्कत क्या हो रही है, farmers को फिर बाकी जो सस्ती क्वालिटी की जो लो ग्रेड की जो फर्टिलाइजर्स हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं, उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ रहा है। इनफैक्ट ये आपने देखा कि पंजाब में तो क्या हो रहा था कि पंजाब में ब्लैक मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा होने लग गई। अब हरियाणा भी इस बात को लेके परेशान है। देखो अब क्या है कि बॉर्डर्स कनेक्टेड हैं, सेम टाइप की टोपोग्राफी है, तो अगर पंजाब में रबी सीज़न है, वहाँ पे वीट की सोइंग होगी तो हमें पता है हरियाणा में भी वही चीज़ हो रही होगी। अब क्या हो रहा है कि हरियाणा में एडिक्वेट मात्रा में था, लेकिन हरियाणा से ब्लैक मार्केटिंग कर करके उसे पंजाब ले जाया जा रहा है। अब हरियाणा गवर्नमेंट परेशान है कि हमारे पास shortage हो रही है। तो ये जो shortage है ना, ये अभी एक जगह स्टार्ट होती है, आपको पैन इंडिया बेसिस पे थोड़े दिन में दिखने लग जाएगी। नॉर्थ इंडिया इससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है, बहुत जल्द आपको क्राइसिस शायद उत्तर प्रदेश में दिखने लग जाएगी। जहाँ जहाँ पे वीट या राबी की जो क्रॉप्स हैं रेडी हैं सोइंग के लिए, वहाँ पे क्राइसिस दिखेगी। हरियाणा ने तो in fact inter state black marketing को लेके काफ़ी ज़्यादा नाकाज भी स्टैब्लिश कर दिया। उन्होंने लोकल पुलिस को इन्वॉल्व कर लिया कि कोई भी पर्सन अगर इस तरह से डैप के ब्लैक मार्केटिंग को करता हुआ, तस्करी को करता हुआ, उनका ही कहना है कि अगर मिले तो फिर पुलिस उसको पकड़ ले। अब बिहार में भी इसी तरह की shortage चल रही है, कर्नाटका में भी shortage चल रही है, मतलब ये shortage जो है लूम हो रही है पूरे देश भर में। सरकार को जल्दी इस पर ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि अभी राबी क्रॉप कमेंस हुई है, अगर टाइमली सोइंग हो जाएगी, सीज़न एकदम ठीक है, तो फिर टाइमली आप इसको हार्वेस्ट भी कर पाएंगे। और ऑब्वियस सी बात है, देश का जो फूड क्राइसिस का प्रॉब्लम है वो भी एड्रेस होगा और फार्मर के लाइवलीहुड का भी एड्रेस होगा। अब बात कर लेते हैं, इतनी देर से डैप क्राइसिस हम करेंगे, डैप इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो, जैसे मैंने आपको बताया कि एक बेसिक न्यूट्रिएंट है राबी क्रॉप के लिए। डैप फर्टिलाइजर जो है वो स्प्रिंकल किया जाता है सोइंग के टाइम पे, ठीक है, मस्टर्ड और वीट के ऊपर। फार्मर कहते हैं कि लगभग आप 45 किलो एक एकड़ में अगर यूज़ कर लेते हैं एक बैग, तो इससे क्या होता है कि कोई भी आ, मतलब क्रॉप का जो आउटपुट है वो बढ़ जाता है, क्रॉप की क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है और क्रॉप काफ़ी बेटर, मतलब बहुत कम समय लेके ग्रो कर लेता है। मतलब जो भी एडिक्वेट आप उसको इनपुट्स दीजिए, न्यूट्रिएंट्स अगर आप दीजिए, आप टाइमली उसकी केयर कीजिए और और वेदर एकदम फ्रेंडली रहे, मतलब एकदम ऑपोजिट कुछ ऐसा इशू क्राइसिस ना हो जिससे फसल ख़राब हो जाए, तो अदरवाइज डैप यूज़ करने के बाद उनकी फसल में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखी जाती है। इनफैक्ट अगर डिले होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर साइकिल डिले हो जाएगी सो करने की, जो सोइंग उनको नवंबर में करनी है, अगर वो दिसंबर में जाके करते हैं, जनवरी में जाके करते हैं, तो फिर क्रॉप को क्राइसिस हो सकते हैं। और ये होता भी है कि साइकिल है एग्रीकल्चर की, उसको टाइमली करना पड़ेगा। इसलिए farmers काफ़ी ज़्यादा इम्पेशेंट हैं और वो जगह जगह पे इस क्राइसिस की बात कर रहे हैं। अब बात आती है कि सरकार क्या इस क्राइसिस से बचने के लिए कर सकती है। देखो, ये कहा जा रहा है कि ये जो फर्टिलाइजर क्राइसिस है ना, इस क्राइसिस को वेस्ट ना करे farmers को आप डैप और एमओपी, अभी हम बात करेंगे, यानी इनसे अलग आप कुछ खाद पे भी, फर्टिलाइजर्स पे भी उनका रुझान लेके जाएं, उनका भी ध्यान लेके जाएं। यानी आप बहुत ज़्यादा हाई एनालिसिस फर्टिलाइजर ना यूज़ कराइए, बायो मैन्योर पे उनको फोकस कराइए, ठीक है, इस पे इन सब चीज़ों पे फोकस कराइए। गवर्नमेंट जो है, जैसे क्रिबगो का नीम खाद यूरिया आया है या बाकी तरह का जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं उन पे फोकस कराइए। तो ये एक, एक अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है कि गवर्नमेंट जो है डैप पे farmers को निर्भर होने से यहाँ पे बचा सकती है, एक ऑल्टरनेटिव देके। तो बहुत सही समय, जैसे हम कहते हैं ना कि necessity is the mother of invention, ये वही नेसेसिटी है जहाँ पे एक नया इन्वेंशन या फिर कुछ नया इंट्रोडक्शन करना चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि अब यहाँ पे आपने देखा कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि टाइमली अगर जो आपने सब्सिडीज़ दी थी नॉन urea fertilisers पे, वो आपको बढ़ा देनी चाहिए। आपने urea fertilisers पे ना बहुत ज़्यादा सब्सिडीज़ दी हुई हैं, इसलिए फार्मर बहुत टाइम से urea fertilisers पे डिपेंडेंट रहा है। सरकार को क्या करना चाहिए कि इंडस्ट्रीज़ को को इंश्योर करना चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा नॉन urea fertilisers को प्रोड्यूस करे या फिर इम्पोर्ट करे और सरकार उस पर ज़्यादा सब्सिडी दे तो लोगों का या farmers का जो ध्यान है, जो इंटरेस्ट है, वो नॉन यूरिया पे आ जाएगा। इंपोर्ट्स को क्विक करना चाहिए, मतलब गवर्नमेंट अपने लेवल पे, स्ट्रैटेजिक लेवल पे, या आप कहें कि मिनिस्टर टू मिनिस्टर लेवल पे, सरकार टू सरकार लेवल पे जल्दी से इंपोर्ट्स कराए बाहर से। यूके, चाइना जैसे मैं आपको बता रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा nutrient based based supply fertilizer जो है सप्लाई करता है, तो टाइमली आप चाइना से, लास्ट ईयर भी हमने किया था चाइना से इंपोर्ट, तो टाइमली आप चाइना से इसको इंपोर्ट कीजिए, पोर्ट्स पे जल्दी जल्दी क्लियरेंसेस दिलाइए और जल्दी इनको कंजम्पशन सेंटर्स पे भेजिए और वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन चेन जो है इसकी स्टैब्लिश करिए, क्योंकि जितना जल्दी आप करेंगे उतना बेटर ये होगा। और सबसे बड़ी बात है कि जैसे ही स्टॉक ट्रांजिट ट्रांजिट में तो फार्मर को एश्योरेंस दीजिए कि थोड़ा सा ज़रूर डिले हो जाएगा, एक आध हफ्ते की बात है, लेकिन आपको टाइमली फर्टिलाइजर्स मिल जाएंगे। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि एक तरह से देखो क्राइसिस तो है, लेकिन गवर्नमेंट के पास यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस भी इस क्राइसिस को फर्दर अगले साल रोकने से, क्योंकि क्राइसिस लास्ट ईयर भी थोड़ी थोड़ी दिख रही थी, इस बार ज़्यादा दिख रही है, तो अगले साल और ज़्यादा ना हो तो इसलिए गवर्नमेंट को कुछ ऑल्टरनेटिव्स भी लाने पड़ेंगे, फार्मर को को समझाना भी पड़ेगा कि आप कैसे नॉन urea fertilisers पे भी फोकस करो, ऑल्टरनेटिव मार्केट में उतारने पड़ेंगे, क्रिप्को यूरिया जैसी जो चीज़ है, नीम यूरिया जैसी जो चीज़ें हैं, उनको भी आप मार्केट में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक कह सकते हैं कि आप इसको ब्लेसिंग इन डिस्गाइज खोजिए और farmers को और ऑल्टरनेटिव्स दीजिए, उनको और टेक्निकल नो how बताइए कि वो कैसे और बेटर प्लांटेशंस कर सकते हैं अगर एनपीके या फिर डैप की shortage हो जाती है। ठीक है, तो न्यूट्रिएंट्स का भी आप कुछ आ, मेल जोल बढ़ा के आप और तरह के फर्टिलाइजर जो हैं वो इन्वेंट करके farmers तक पहुंचा सकते हैं। तो आशा करता हूँ क्लैरिटी आ गई होगी कि shortage को कैसे डील करना है और इस तरह की शॉर्टेजेस क्यों हो रही हैं। मिलते हैं अगले ऐसे ही सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.